सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं hero passion pro के बारे में। भाई जो passion pro है इसके भाई कुछ वेरिएंट ऐसे हैं जो इंडिया में डिसकंटिन्यू कर दिए गए। वजह सिर्फ इतनी है कि सेल फिगर नहीं आ रही थी, तो कंपनी ने वापस से जो है ओल्ड वाली passion प्लस को इंडिया में लॉन्च कर दिया। इसकी भी सेल फिगर अच्छी नहीं आ रही है और ये इंजन आपको मिलता है 97 सीसी के साथ। खैर इसे भी छोड़ो, अब जो है आपको passion pro मिलने वाली है बिल्कुल ही नए इंजन के साथ, जो कि आपको मिलेगा 125 सीसी का नया इंजन। और अभी तक आपको भाई जो passion pro मिलती थी, कोई भी वेरिएंट हो, जब से आ रही है तब से लेके अब तक अभी भी भाई आपको कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं मिला जिसमें कि आपको इंजन मिले 125 सीसी का। लेकिन अब वो टाइम आ चुका है कि इस गाड़ी में आपको मिलेगा 125 सीसी का single cylinder air cooled engine, जो कि आपको मिलेगा 5 स्पीड गियर के साथ। जी हाँ भाई, 5 गियर मिलेंगे। और जो गाड़ी की परफॉर्मेंस है ना वो आपको बहुत अच्छी मिलेगी। ये गाड़ी आपको लगभग देगी 12.5 bhp का पावर और 11 Nm के आसपास तक का टॉर्क। माइलेज जो है ईजिली आपको 60 दे देगी। टॉप स्पीड भाई hero की बाइक है तो उम्मीद ज़्यादा मत लगाना वरना टूट जाएगी। बाकी यार गाड़ी का भाई जो सीट वगैरह है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिलेगा। जो भाई passion pro आएगी 125 सीसी में, इसमें आपको मिल जाएगी स्प्लिट की सीट, स्प्लिट के ग्रैब रेल। अब भाई बोलोगे फेक है तो ऐसा नहीं है, क्योंकि यार भाई आपको पता है कि मार्केट में 125 सीसी में क्या चीज़ बिक रही है, वो है राइडर और बजाज की पल्सर लाइनअप 125 सीसी में। तो ऐसे में अगर किसी ब्रांड को इन गाड़ियों को बीट करना है तो ये चीज़ें तो देनी पड़ेगी। कंपटीशन में रहना है तो भैया चेंज तो करना पड़ेगा। इसकी जो हैंडल है ना वो आपको सिंगल पीस में मिलेगी, लेकिन वो अब डाउन हो जाएगी अदर बाइकों की तरह। और इसकी जो ग्रैब रेल है वो भी आपको मिलेंगे स्प्लिट में। साथ ही भाई गाड़ी का जो टैंक है उस पर आपको मिलेगा passion pro का ब्रांडिंग बड़ा सा 3D में। और इसका भाई जो टैंक है उस पर आपको मिलेगा टैंक फ्लैप, जो कि काफ़ी अच्छा लगने वाला है भाई। साइड पैनल और सीट काउल काफ़ी अच्छे रहेंगे, नए डिज़ाइन की बॉडी आएगी। गाड़ी में आपको मिलेगा फुली LED का हेडलाइट, LED का टेल लाइट और हेलोजन के टर्न इंडिकेटर्स। बाकी यार गाड़ी का भाई जो वाइजर है उसमें आपको इंटीग्रेटेड मिल जाएगा DRL, जो कि H shape में रहेगा, लेकिन वो किसी भी गाड़ी से मतलब ग्लैमर से कॉपी नहीं किया जाएगा, वो आपको बिल्कुल ही नया मिलेगा। आगे आपको मिल जाएगी डिस्क, पीछे आपको मिल जाएगा ड्रम। और भाई गाड़ी जो है दो वेरिएंट में आएगी, एक आएगा सिंगल डिस्क और एक आएगा नॉन डिस्क। बाकी भाई गाड़ी में आपको मिल जाएगा mobile charger, fully TFT meter console. भाई डिजिटल कंसोल से hero वाले कुछ कर नहीं पा रहे हैं, तो अब TFT console आएगा। आगे आपको टायर मिलेगा 90 सेक्शन का और पीछे आपको टायर मिलेगा 110 सेक्शन का। और जो साइज है वो अब आपको 17 इंच मिलेगा।
जो कि भाई लोग यही पसंद करते हैं। लेकिन भाई जो इंजन है पता नहीं ये खड़ा आएगा कि लेटा आएगा, उसके बारे में नहीं पता अभी तक, तो भाई उसके लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा। बाकी यार भाई जो गाड़ी का प्राइस है ना ऑन रोड वो जाएगा 1.20 के आसपास तक का, क्योंकि भाई पीछे आपको कंपनी प्रोवाइड कराएगी मोनोशॉक एब्जॉर्बर भी। जी हाँ भाई, आगे आपको मिल जाएगा टेलीस्कोपिक। और ये गाड़ी लॉन्च होगी आने वाले 2.5 से 3 महीने के बीच में। अगर भाई प्लान कर रहे हो ना कोई बाइक लेने का 125 सीसी में, तो इस गाड़ी का भाई वेट आप लोग ज़रूर करना, काफ़ी बेटर बाइक आने वाली है hero की ओर से। और ये बाइक टक्कर दे सकती है मेरे हिसाब से पल्सर 125 को, NS 125 को और राइडर 125 को। गाड़ी में भाई आपको बिल्कुल ही नए कलर्स, बिल्कुल ही नए ग्राफिक्स देखने को मिल जाएंगे, जो कि गाड़ी को काफ़ी अच्छा बनाएंगे। तो भाई वेट ज़रूर करना। तो भाई जो वीडियो है लाइक कर दो, मिलते हैं बाद में, चलो बाय।